सोच में सकारात्मकता लाएँ, जीवन को बेहतर बनाएँ।
MANODARPAN पर कॉल लगाएँ, मनोबल अपना और बढ़ाएँ। MANODARPAN पर कॉल लगाएँ, मनोबल अपना और बढ़ाएँ। चलो आज ही प्रण ले हम, मानसिक स्वास्थ्य सुधारे हम। चलो आज ही प्रण ले हम, मानसिक स्वास्थ्य सुधारे हम।
MANODARPAN के काउंसलर से परामर्श पाने के लिए डायल करें Toll Free नंबर आठ चार चार आठ चार चार शून्य छः तीन दो। नंबर एक बार फिर सुने, eight four four eight four four zero six three two.
नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका हमारे इस विशेष live phone in interaction session में, जिसे आप देख रहे हैं ई विद्या चैनल नंबर सिक्स टू ट्वेल्व और NCERT YouTube official पर। और आपके साथ अगले आधे घंटे के इस सफ़र में मैं याशु गांधी। जैसा कि आप सभी जानते हैं, हमारे कार्यक्रम का नाम है Sahyog. Sahyog यानी हर एक व्यक्ति का दूसरे व्यक्ति के साथ, ताकि सब मिलकर शारीरिक और मानसिक, साथ ही भावनात्मक तौर पर भी मजबूती से जीवन में आगे बढ़े। तो फिर देर किस बात की है, हमारे आज के कार्यक्रम को करते हैं शुरू। और उससे पहले आपको बता देते हैं हमारा आज का जो चर्चा का विषय है, जो टॉपिक है वो, और वो है managing transition forming supportive relationship. और इस पर विस्तार से बात करने के लिए पैनल में जो विशेषज्ञ मौजूद हैं, आइए आपका भी उनसे परिचय करवा देते हैं। हमारे साथ दो बेहद खास मेहमान स्टूडियो में मौजूद हैं। अ, सबसे पहले मैं आपका परिचय करवाना चाहूँगी डॉक्टर अनीता अ, सिरेहा से, ma'am D E P F E N C E R T से असिस्टेंट प्रोफेसर हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। Ma'am good evening and very warm welcome.
नमस्कार।
नमस्कार मैम। और साथ ही हमारे साथ स्क्रीन पे एक और ख़ास मेहमान जिसे आप देख रहे हैं, मैम हैं मिस योगिता शर्मा, जो कि प्रैक्टिसिंग काउंसलर हैं, यानी कि मनोवैज्ञानिक तौर पे हमारे ये जो आज का टॉपिक है, जो विषय है, उसको बताएँगी और समझाएँगी। तो ma'am very warm welcome to you as well.
नमस्कार। Thank you, thank you for inviting us.
तो अपनी इस चर्चा को आगे बढ़ाएँ, उससे पहले स्क्रीन पर जो नंबर हमें आप, हम आपको दिखा रहे हैं, उसको अगर नोट है तो कोई बात नहीं, अगर नहीं नोट है तो नोट कर लें। हमारा ईमेल का पता भी आपके पास है, आप उसके माध्यम से भी हमें feedback दे सकते हैं, अपनी कोई भी बात हमसे साझा कर सकते हैं। तो पैनलिस्ट मौजूद हैं, आप चाहें तो नंबर के माध्यम से कॉल करें और आज के विषय से जुड़ी हुई कोई भी बात अगर आप पूछना, जानना या समझना चाहते हैं तो कॉल मिलाकर हमारे विशेषज्ञ से हमारे माध्यम से संपर्क कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं आगे और करते हैं चर्चा की शुरुआत। जैसा कि आपको बताया, आज का जो हमारा विषय है वो है managing transition, forming supportive relationship. अगर मैं सबसे पहले अनीता मैम आपके पास आऊँ, बहुत ही सरल शब्दों में अगर हम इस विषय को समझें तो वो आ, क्या है, बहुत ही साधारण भाषा में कि जब हम ट्रांजिशन पीरियड की, रिलेशनशिप की, सपोर्टिव रिलेशनशिप की बात करते हैं तो वो है क्या?
सो, एक स्टूडेंट के जीवन के हिसाब से अगर हम देखें तो ट्रांजिशन क्या होता है? ट्रांजिशन बेसिकली रिफर्स जब एक विद्या विद्यार्थी एक कक्षा से दूसरी दूसरी कक्षा में जाता है या फिर एक स्कूल से दूसरे स्कूल में जा रहा है जहाँ पे उसको थोड़ा इन्वायरमेंटल चेंज मिल रहा है। तो इस प्रोसेस में क्या होता है कि बच्चे को अपनी एडजस्टमेंट्स करनी पड़ती हैं, एनवायरनमेंट के हिसाब से उसको अपने आप को ढालना पड़ता है। एट द सेम टाइम जब एक कक्षा से दूसरी कक्षा में बच्चा जा रहा है तो एक्सपेक्टेशंस भी बढ़ती हैं, एकेडमिक एक्सपेक्टेशंस होती हैं और उस टाइम पे एक अलग तरीका का सोशल डायनामिक भी क्रिएट होता है जहाँ पे शायद नए क्लासमेट्स होंगे, क्लासमेट्स के साथ नई टीचर्स होंगी। तो जब इतनी सारी चीज़ें नई हो जाती हैं तो उस टाइम पे एक सपोर्टिव रिलेशनशिप बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, क्योंकि वहाँ कहीं ना कहीं हम बच्चे को एक तरीके से सपोर्ट दे रहे हैं जहाँ पे वो थोड़ा कॉन्फिडेंट फील कर रहा है, उसकी सेल्फ एस्टीम पे हम मतलब ये है कि अगर उसको एक पॉजिटिव इन्वायरमेंट मिल रहा है तो ही और she will have a you know better self esteem. And ये जो ट्रांजिशन जो होता है, ट्रांजिशन uh, मतलब related to grade, related to school, but at the same time there are transitions because of certain other personal issues also. Maybe the city, the maybe the child's parent are getting transferred to the other city. So because of that the child has to you know change the school, go to a new school altogether. Or it could be because of socio-economic condition of the child, maybe वो हो गया, या फिर there are certain issues that the child is facing in that particular school, पर उसकी वजह से बच्चे को स्कूल चेंज करना पड़ गया। तो ट्रांजिशन की वजह से काफ़ी अलग चेंजेस भी आते हैं। बच्चे की एकेडमिक परफॉर्मेंस इम्पैक्ट कर सकती है इस टाइम पे। इस टाइम पे बच्चे का एक मतलब सेल्फ कॉन्फिडेंस जो एक होता है, सेल्फ एस्टीम जो होती है, वो भी एक तरीके से इम्पैक्ट कर सकती है। उस टाइम पे अगर वो एक स्पेस नहीं बना पा रहा है स्कूल में, अपनी क्लासरूम में, देन ऑटोमेटिकली द चाइल्ड जो मतलब शायद बहुत अच्छा कर रहा था प्रीवियस स्कूल में या प्रीवियस क्लास में, that might create a doubt in the child. So इस टाइम पे एक हेल्दी इन्वायरमेंट, एक healthy supportive environment, not only by the teacher but also with the, मतलब जो उसके फ्रेंड सर्कल हैं, जो उसके क्लासमेट्स हैं, उसके पेरेंट्स हैं, जो एक कम्युनिटी जो इन्वॉल्व है स्कूल सेटअप में, that plays a big role.
मतलब कि उस बच्चे के आसपास का माहौल वो अभिभावक के द्वारा बनाया गया हो, शिक्षकों के द्वारा या फिर पीयर ग्रुप के द्वारा, वो एक सपोर्ट सिस्टम की तरह काम करना चाहिए।
करना चाहिए।
अ, मैं आपके पास योगिता मैम आना चाहूँगी कि जो अभी बातें मैम ने, अनीता मैम ने बताई, उस तरीके से अगर देखा जाए, जब हम अ, समझ में कैसे आए, पता कैसे करें कि अ, ये सारे सिम्टम्स बच्चे में डेवलप हो रहे हैं, इस ट्रांजिशन को लेकर वो टेंशन में है, तो इंडिकेशन की अगर जब हम बात करते हैं तो वो कैसे उसको समझा जाए?
Thank you for giving me the questions. तो सर्वप्रथम हम आते हैं, जैसे कि मैम ने कहा कि transition is simply the change of location. उसकी कोई भी वजह हो सकती है जिसमें कि पेरेंट्स का ट्रांसफ़र हो या फिर बच्चा एक स्तर से जो शैक्षणिक स्तर है वो दूसरे शैक्षणिक स्तर पर जाता है, बड़ी क्लासेस में जाता है, तो उसमें भी ट्रांजिशन फेज़ आता है। तो <coughs> तो उसमें बहुत सारे जो चेंजेस हैं बच्चे को हम ऑब्ज़र्व कर सकते हैं कि उस ट्रांजिशन में क्या पता उसको चैलेंजेस तो नहीं आ रहे। देखिए, जब हम शैक्षणिक स्तर में एक स्तर से दूसरी स्तर में जाते हैं तो इसको हम एक एक अपॉर्चुनिटी की तरह भी ले सकते हैं और इसको हम चैलेंजेस की तरह भी ले सकते हैं। तो बहुत सारे जब चैलेंजेस हम जब कहते हैं कि बच्चा फेस करता है, उसको हम कई कैटेगराइज कर सकते हैं। पहली कैटेगरी में जो हम विजुअलाइज करते हैं कि क्या चेंजेस या क्या हर्डल्स, क्या चैलेंजेस बच्चे को मिलते हैं, तो वो एक एकेडमिक जो है चैलेंज बच्चे को मिलता है। तो जब हम देखते हैं कि बच्चे का ट्रांजिशन एक स्तर से दूसरे स्तर में हो रहा है, चाहे वो Primary टू मिडिल है, मिडिल टू Secondary या फिर Senior Secondary क्लासेस में होता है, तो एक एक परिपक्वता चाहिए होती है बच्चे को एक उस स्तर में आने के लिए। और ये ट्रांजिशन फेज़ है, उसका जो समय है वो काफ़ी थोड़ा होता है और उसमें बच्चे को अडेप्ट करने में थोड़ा टाइम लगता है। तो वो एक थी एक आई थिंक चैलेंज आ सकता है, एकेडमिक चैलेंज। और दूसरा, हम जो इसी एकेडमिक चैलेंज में हम देखते हैं कि बच्चे का एक प्रीवियस नॉलेज से कॉम्पिटेंसी गेन करके आता है और जैसे ही उसका नए जो एक इंस्टीट्यूट में या नए शैक्षणिक स्तर पे एडमिशन होता है या वो परिवर्तन करता है, तो वहाँ पे उस उस इंस्टीट्यूट की डिज़ायरेबल एकेडमिक अचीवमेंट्स होती हैं जो कि वो बच्चे से चाहते हैं कि भाई ये बच्चा उस स्तर पर आए। तो वहाँ कहीं पे जब उसको एकेडमिक अचीवमेंट्स नहीं मिल पाती है तो उस एकेडमिक अचीवमेंट्स में वो एक लर्निंग गैप एक शो करता है, that can be also a challenge in the In in the adjustment of the adjustment of the child.
एडजस्टमेंट करने में बहुत सारे चैलेंजेस आते हैं, क्योंकि अ, जिस तरीके से आप दोनों ने एक्सप्लेन किया कि अ, वजह बहुत सारी छोटी-छोटी हो सकती हैं, वो स्कूल चेंज होना हो, वो अ, सब्जेक्ट विषय का बदलाव हो, शहर का बदलाव हो, क्योंकि ये बहुत ही डेलिकेसी, बहुत ही डेलिकेट उम्र होती है और ज़ाहिर सी बात है कि इस उम्र में छोटा-सा बदलाव भी बहुत अलग तरीके से सामने आता है।
हाँ।
यस।
इसके अलावा मैम अगर हम अ, अ, अनीता मैम ये समझने की कोशिश करें कि जब हम सपोर्ट सिस्टम की तरह खड़े होते हैं, हम मतलब अभिभावक, मतलब पीयर ग्रुप, और क्योंकि पीयर भी उसी, अ, ट्रांजिशन से गुजर रहे हैं और इसमें हम ट्रांजिशन को उम्र के साथ भी ले सकते हैं।
हम्म।
तो ऐसे में जब ये सपोर्ट सिस्टम खड़ा होता है तो किस तरीके से ये प्रभाव डालता है बच्चे पे?
सो, जब अ, अगर एक हेल्दी सपोर्टिव एनवायरनमेंट है जहाँ पे पेरेंट्स, टीचर्स, फ्रेंड्स, क्लासमेट्स अगर इन्वॉल्व हैं तो कहीं ना कहीं एक अ, मतलब एक पॉजिटिविटी आती है जहाँ पे मुझे शायद जो एक्सपेक्टेशन में से सेट करी गई हैं इन अगर मैं हायर क्लास में जा रही हूँ तो when I have a supportive teacher जो मेरे डाउट्स क्लियर करने के लिए रेडी हैं हमेशा, जो मेरी अ, अगर मुझे किसी चीज़ का कन्फ्यूजन है, चाहे वो मेरी सब्जेक्ट रिलेटेड कन्फ्यूजन हो या फिर मेरी पर्सनल लाइफ के रिलेटेड कुछ इशू हो, अगर teacher is available to listen to my concerns, that automatically एक एक फीलिंग जनरेट होती है बिलोंगिंगनेस की एक बच्चे के अंदर, जहाँ पे वो स्कूल आना चाहेगा, जहाँ पे उसको लगता है कि हाँ I am valued here, you know, that feeling is very important during the period of transition, because at this time, uh, the child is in a phase of, you know, a lot of uncertainty. Uh, he or she doesn't know ki what is being expected out of me and how much I can fulfill that expectation. So when इतना एक, uh, मतलब एक स्ट्रेच और एक कंफ्यूजन है, उस टाइम पे अगर एक लाइट दिखती है तो ऑटोमेटिकली वो स्ट्रेस, एनजाइटी उस टाइम पे जो एक बच्चा फेस कर रहा है, that can be handled by the teacher. And it's not only the responsibility of the teacher who's in the class, it's also the response, मतलब एक तरीके से एक सपोर्ट सिस्टम, स्टूडेंट्स में एक यूनिटी होनी चाहिए, मतलब देखा जाए तो, क्योंकि जब, अ, हम एक क्लास का पार्ट हैं, so we all want to be, you know, part of the community of particular class, because हम हमेशा, अ, एक क्लासरूम को खुद कहते हैं ninth A, ninth B, right?
Hmm.
So that is the identity of myself in the school. Okay, my name is this, but I belong to this class. But अगर वहाँ पे, uh, कहीं से भी थोड़ा सा भी, uh, रिजेक्शन आता है तो that can impact the child negatively. मतलब जहाँ पे ही और she might see कि okay I am not being belong, तो एक आइसोलेशन uh, क्रिएट करना, you know कि maybe I am not fitting in with my peer, I am not fitting in with my classmates. So as a friend circle, what we can do is to appreciate each other as students. We should appreciate each other's strength, weaknesses हैं तो we can help them out to overcome those weaknesses. We can, um, क्योंकि एक पीयर रिलेशन जो होता है अब बहुत बहुत हाँ
वो बहुत महत्वपूर्ण होता है इस उम्र में, एडोलसेंस एज में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है।
yes, peer relation and peer mentoring is very important and you know बच्चे बहुत अच्छे से सीखते हैं एक दूसरे से।
तो बिल्कुल।
मतलब जो वो शायद टीचर पढ़ाती है but at the same time जब वो एक दूसरे को पढ़ाते हैं या एक दूसरे से अपने डाउट्स क्लियर कर रहे होते हैं तो that gives them you know better understanding, better confidence maybe. And at the same time even the parents parents can be more supportive, encouraging at this time when they know ki okay, my child may be going through this transition, so I have to be supportive, I have to show extra concern, extra care.
hmm. Exactly और शायद इसीलिए कहा भी जाता है कि एक पर्टिकुलर उम्र में आने के बाद अभिभावक थोड़े से फ्रेंडली जोन में आ जाना चाहिए ताकि to make your adolescence to make your adolescence child जो इस युवावस्था के दौर में जा रहा है और है, तो एक फ्रेंडली एटमॉस्फेयर उसको मिले।
Hmm, yes. Hmm.
अ, योगिता मैम, जैसे कि अभी मैम ने कहा कि बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ता है आपके जो पीयर ग्रुप है उसका एंड ऑफ कोर्स आपके सराउंडिंग्स का, तो ऐसे में बहुत ही प्रैक्टिकल क्या हम टिप्स बता सकते हैं वो बच्चे जो इस कार्यक्रम को देख रहे हैं, जो खुद भी किसी के मित्र होंगे और वो भी किसी के मित्र होंगे, तो उस तरीके से हम कैसे हेल्प कर सकते हैं?
हम्म हम्म। देखिए, ये बच्चे के साथ जो बहुत सारे स्टेक होल्डर्स हैं जो जुड़े हुए हैं, जैसे कि मैम ने कहा कि पेरेंट्स का, टीचर्स का और पीयर ग्रुप का सपोर्ट है, वो एक होलिस्टिक डेवलपमेंट ऑफ चाइल्ड के लिए बहुत मदद करता है। और अभी तो एनईपी में भी बच्चे की होलिस्टिक डेवलपमेंट पे काफ़ी बात की गई है। तो इसमें अगर हम बात करें कि पीयर सपोर्ट बच्चा कैसे ले सकता है, कि उसको कैसे एडजस्टमेंट में मदद कर सकता है, तो हम देखें कि स्टूडेंट जब बच्चा नए पर्यावरण में आता है, नए इंस्टीट्यूट में आता है, तो एक स्टूडेंट काउंसिल होता है, तो उसकी मदद से तो बच्चे को एडजस्टमेंट में दिक्कत ना आए और वो सभी उसकी जो है इंस्टीट्यूट की जो एरियाज़ हैं उसको जानकारी प्राप्त कर सके। अगर उसको कोई दिक्कत है तो वो पीयर सपोर्ट के द्वारा उसमें हेल्प कर सकते हैं। और बच्चे के जो इंटरेस्ट हैं और उसकी जो हॉबीज़ हैं उसको कैटर करते हुए टीचर मदद कर सकती है कि बच्चे की उसको एक डिफरेंट कमिटीज़ में, डिफरेंट क्लब्स में ज्वाइन कराने में, ताकि जो बच्चे की, जो मैम ने भी कहा था कि आइडेंटिटी लॉस है वो ना हो, जो उसने इतने सालों में कॉम्पिटेंसी, हॉबीज़ और इंटरेस्ट गेन किए हैं तो वो व्यर्थ ना जाएं। तो वो जब नई कक्षा में उसका स्थानांतरण हो रहा है, नए परिवेश में वो जा रहा है, तो उस परिवेश में उसको और ज़्यादा परिपक्व बनाने के लिए और और ज़्यादा एडजस्टमेंट, बेटर सिटीज़न बनाने के लिए तो ये बहुत मदद करेगा। और अभी जो एक अभी जो ब्रिज कोर्स की बात आ रही है कि एक NCERT द्वारा एक ब्रिज कोर्स चलाया जा रहा है जिसमें कि बच्चों को एक्टिविटी बेस द्वारा, पीयर लर्निंग के द्वारा आपस में मिंगल अप होने के लिए एक बहुत ही एक, एक सक्षम कदम है, जिसमें कि वो एक क्लास में हम बच्चे को एक्टिविटी बेस से एक ग्रुप में डिस्कशन के थ्रू एक, एक ऐसा परिवेश कक्षा में बना पाएँ जैसे कि बच्चे मिलजुल के आपस में एक दूसरे को समझ पाएँ और आपस में एक दूसरे की और दक्षता से मदद कर पाएँ शैक्षणिक प्रक्रिया में जो आगे आने वाली क्लासेस में होंगी। और अगर और देखा जाए तो हम एज अ टीचर भी काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट सिस्टम बच्चे को दे सकते हैं, जिसमें कि टीचर एक ना एक फैसिलिटेटर की तरह बच्चे को अग्रसर होके उसकी मदद कर सकता है, बल्कि टीचर जो है एक ऐसा परिवेश क्रिएट करे जिसमें कि बच्चा बहुत ही कंफर्टेबली अपनी बातों को बता पाए और अपनी बातों को सक्षम तरीके से समक्ष रख पाए कि उसको क्या दिक्कत आ रही है, क्या उसको परेशानी आ रही है। सबसे बड़ी जो परेशानी जो हम समझते हैं कि जब ट्रांजिशन होता है तो पीयर लॉस जो होता है बच्चे का वो होता है। पुराने जो शैक्षणिक संस्थान में या पुरानी पुरानी जगह में जब वो बच्चा रहता है तो पीयर ग्रुप को जो वो है वो यहाँ कैरी फॉरवर्ड करके नहीं लाता, तो वो पीयर ग्रुप में मदद कर सकता है टीचर उनको मेंटरिंग, पीयर मेंटरिंग के द्वारा, तो उनको एक सपोर्ट सिस्टम दे ताकि बच्चा है बड़ी कंफर्टेबली अपनी बात को आगे रख पाए और जो लर्निंग गैप्स हैं, ब्रिज हैं, उसको भरने में मदद करे और बच्चा और सक्षमता से कॉन्फिडेंटली आगे बढ़े।
बहुत ही बहुत ही अच्छी बात मैम आपने कही।
और होलिस्टिक डेवलपमेंट ने ना केवल बच्चे की और बल्कि एज ए सोसाइटी हम बच्चे को आगे ले जा सकें और उसकी जो दक्षताएं हैं और उसकी पोटेंशियलिटीज़ हैं और उसको एनहेंस करने में मदद करें।
बहुत अच्छी बात मैम आपने ये बोली थी कि जो पीयर लॉस होता है वो बहुत मनोवैज्ञानिक भावनात्मक तौर पे बच्चे पर असर करता है, उसके पूरे व्यक्तित्व पर एक फियर उसके अंदर होता है कि जैसे मेरे वो फ्रेंड थे वैसे अब मुझे मिलेंगे कि नहीं, या मुझे नहीं मिलेंगे, या वो मुझे अंडरस्टैंड करेंगे कि नहीं, वो हिच, वो, अ, वो हिचक कि वो उनसे खुल नहीं पाएंगे।
हम्म हम्म यस
तो ऐसी कंडीशन में अ, जाहिर सी बात है कि अभिभावक, शिक्षक और जो क्लासमेट्स हैं सबकी भूमिका बहुत महत्वपूर्ण होती है, पर इसको बहुत ही माइन्यूटली कैसे ऑब्जर्व करके कैसे ठीक किया जा सकता है, ये जो फियर बच्चे के अंदर आ जाता है उसको कैसे वो किया जा सकता है?
हम्म हम्म
सेक्शंस अलग अलग हो जाते हैं, अगर
होता है।
हाँ हाँ।
हम बात करें बच्चों के सेक्शंस अलग हो जाते हैं कि सो एंड सो फ्रेंड मेरी इस सेक्शन में थी या वो फ्रेंड उस सेक्शन में था, इस चीज़ का भी होता है। तो क्या सिस्टमेटिकली कोई बदलाव आप दोनों में से जो बताना चाहें कि जब हम स्कूल की बात करते हैं तो क्या सिस्टमेटिकली सिस्टम की तरफ से क्या कोई ऐसा बदलाव किया जा सकता है मैनेज स्कूल मैनेजमेंट की तरफ से? मैं आप दोनों के इस पे टिप्स चाहूँगी।
हाँ, कुछ स्ट्रेटजीज़ का इस्तेमाल किया जा सकता है जिसके द्वारा हम बच्चे को जो पीयर लॉस हुआ है और जो दूसरे पीयर ग्रुप जो उसको मिला है उसमें एडजस्ट होने में मदद करें।
एग्जैक्टली, एग्जैक्टली।
फॉर एग्जांपल कुछ स्ट्रेटजीज़ हैं जो हम अपने स्कूलों में इस्तेमाल करते हैं, बच्चों को name tags with some adjective दे सकते हैं। फॉर एग्जांपल एक थी रेहाना और उसकी पेंटिंग में बहुत अच्छी रुचि थी, उसकी हॉबी थी, तो जैसे रेहाना पेंटर।
हम्म।
एक बच्चा था सौरभ, उसकी जो है वो एक बहुत अच्छा स्विमर है, तो एक्वाटिक सौरभ। तो जब बच्चा अपनी जो एक दक्षता गेन करके आया है, जो पीयर ग्रुप में उसकी आइडेंटिटी थी किसी भी एक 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 एक, एक स्किल के द्वारा, अब वो आइडेंटिटी लॉस ना हो, उससे हम एक एडजेक्टिव के साथ, एक नेम टैग के साथ जोड़ के हम बच्चे को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। एक बर्थडे सेलिब्रेशन का ओरिएंटेशन में हम एक बहुत अच्छी स्किल स्ट्रैटेजी इस्तेमाल करते हैं, जिसमें हम बच्चे का जो बर्थडे है उसको सेलिब्रेट करने में उसके जो कक्षा के जो छात्र हैं, पीयर ग्रुप हैं, उसको आगे आके बोलते हैं कि आपने जिस बच्चे का बर्थडे है इसके बारे में कोई भी पांच चीज़ जो अच्छी आप महसूस करते हैं वो आप बताएं।
अच्छा। बता
तो इससे एक मोटिवेशनल क्लिक मिलता है बच्चे को बार बार स्कूल आने के लिए, और ये मोटिवेशनल क्लिक ही है जो इस ट्रांजिशन फेज़ को नैरो डाउन कर सकता है और बच्चे को और एडजस्टमेंट में मदद कर सकता है।
बहुत ही अच्छे टिप्स आपने दिए और मुझे पूरी उम्मीद है कि जो मैनेजमेंट से, स्कूल मैनेजमेंट से जुड़े हुए जो लोग ये इस कार्यक्रम को देख रहे हैं, हमारे जो दर्शक, उनको बहुत अच्छी इससे गाइडेंस मिली होगी। अनीता मैम, जब हम अभी तो मैम ने जो टिप्स बताई कि किस तरीके से ये जो पीयर फेयर का जो फियर होता है उसको कैसे हम नैरो डाउन कर सकते हैं, जाहिर सी बात है बहुत सबकी भूमिका है।
हम्म। हम्म।
अगेन हम वही बात करेंगे कि जब हम अभिभावक की बात करते हैं, जब हम पूरे सिस्टम की बात करते हैं, टीचर्स की बात करते हैं, क्लास टीचर की बात करते हैं, तो किस तरीके से वो अपनी अपनी भूमिका का, जिसे कहते हैं कि बेहतरीन तरीके से निर्वहन करे सपोर्ट सिस्टम की तरह, ताकि बच्चा इस ट्रांजिशन को थोड़ा सा स्मूथली टेकअप कर सके और इसमें प्रोसीड ऑन कर सके।
हम्म। अ, इसमें एक तरीके से अगर हम देखें तो टीचर किस तरीके से वो कंफर्ट एनवायरनमेंट क्रिएट कर सकता है, तो टीचर ये कर सकता है कि transition is process of growth, ठीक है।
वेरी नाइस, यस,
एंड यहाँ पे अगर हम बच्चों को ये बताएं कि ये ट्रांजिशन जो है ये आपकी ग्रोथ के लिए है, एंड गिविंग देम मतलब अ सेशन कि इट्स अ प्रोसेस, अगर हमें आगे जीवन में बढ़ना है तो इस प्रोसेस के हमें we have to go through. इस टाइम पे कैसे फ्रेंड सर्कल, कैसे हमारे इंटरेस्ट, कैसे हमारी पर्सनालिटी, ये सब कैसे मोल्ड होते हैं जैसे जैसे हम ग्रो होते हैं, जैसे जैसे हमारे एक्सपीरियंसेस आते हैं, इस चीज़ों के बारे में अगर टीचर एक चर्चा करे क्लास रूम में तो बच्चों को समझ में आए धीरे धीरे कि okay nothing is permanent, you know, मतलब
बिल्कुल। और ये बातें जैसा आप बता रही हैं वो पीपीटी के माध्यम से भी हम अपने प्रेजेंटेशन के माध्यम से भी अपने दर्शकों को दिखा रहे हैं, तो मैं चाहूँगी कि वो भी दिखाई जाए, साथ ही आप एलैबोरेट भी कर रही हैं तो।
हाँ, सो एक एक जो स- अ, मतलब अ, जहाँ पे मैं थी कि अगर टीचर ऐसा एक कंड्यूसिव एनवायरनमेंट क्रिएट कर रही है जहाँ पे वो बता रही है कि it is part and parcel of life, so it can help one to accept the reality. ठीक है, एक्सेप्टेंस आती है कि ठीक है, आ, जैसे हमने फियर ऑफ लूजिंग पीयर के बारे में जो बात करी थी, which is very important and बहुत इम्पैक्ट करता है बच्चों की लाइफ में। बट अगर हम at the same time sensitize कर रहे हैं बच्चों को, चीज़ों को बता रहे हैं, तो वो उनको एक्सेप्टेंस करने में भी एक तरीके से हेल्प कर रहा है। ठीक है, उसके अलावा being a teacher I can also play a role in the sense कि मैं you know mentoring या पीयर मेंटोरिंग टाइप में ग्रुप्स बनाऊँ कि जहाँ पे I know कि इस पर्टिकुलर uh, बच्चे की ये वीकनेस है और इसकी ये स्ट्रेंथ है, so maybe they both can work together, you know. तो यहाँ पे मैं एक सपोर्ट सिस्टम बच्चे का क्रिएट कर रही हूँ क्लासरूम के अंदर। उसके अलावा एक you know there can be certain activities in the school setup जहाँ पे हम कर सकते हैं, जहाँ पे you know different different जो भी अब बच्चा अपनी स्ट्रेंथ होल्ड कर सकता है, जैसे कि मैम ने बताया कि अगर वो क्राफ्टिंग में अच्छे हैं बच्चे या फिर आर्ट्स में अच्छे हैं या स्पोर्ट्स एक्टिविटी में अच्छे हैं, so there can be setup of groups of you know people जहाँ पे वो अपनी स्ट्रेंथ को पोर्ट्रे ज़्यादा बेटर कर रहे हैं, तो सेंस ऑफ बिलोंगिंगनेस एक तरीके से क्रिएट हो सकती है।
बिल्कुल, एक आइडेंटिफिकेशन जैसा कि आपने कहा एक पर्सनालिटी के साथ, बच्चे की अपनी अपनी पर्सनालिटी, अपने व्यक्तित्व के साथ जो पहचान होती है और दूसरा जो एक फ़ियर वाली बात होती है, तो वो दोनों ही अ, उसको कंट्रोल किया जा सकता है। वक्त की कमी है तो मैं अ, योगिता मैम, मैं आपसे शुरुआत करूँगी कि इस पूरे विषय को सारगर्भित रूप से अगर हम एक कंक्लूडिंग रिमार्क जो आप देना चाहें हमारे अभिभावकों के लिए, बच्चों के लिए, टीचर्स के लिए जो ये कार्यक्रम देख रहे हैं।
ओके। ट्रांजिशन एक बहुत ही महत्वपूर्ण फ़ेज़ है बच्चे की लाइफ में, जो कि एक ग्रोथ का एक सिंपल पार्ट है। इसको एक सिंपली तरीके से लेना चाहिए और बच्चे के साथ जो डिफरेंट स्टेक होल्डर्स हैं, टीचर्स हैं, पेरेंट्स हैं और पीयर ग्रुप है, आपस में मिलजुल के होलिस्टिकली मदद करनी चाहिए एक दूसरे की, ताकि जो ये ट्रांजिशन का फ़ेज़ है बहुत ही आसानी से गुजरे। इसके लिए पेरेंट्स का रोल जो हम कहेंगे एक बहुत अच्छे तरीके से ओरिएंटेशन में एक्टिवली पार्ट लें। जो ट्रांजिशन फ़ेज़ में बच्चे का ओरिएंटेशन होता है, जिसमें विभिन्न विधाएँ जो नई इंस्टीट्यूट के बारे में जानकारी दी जाती है, पीटीएम में शुरुआती दौर में बहुत सक्रिय रहें ताकि आप कम्युनिकेट कर पाएँ अपने बच्चे की अच्छाइयाँ हैं, जो इंटरेस्ट्स हैं, हॉबीज़ हैं, ताकि बच्चे का आइडेंटिटी लॉस ना हो। और टीचर की ये जिम्मेवारी बनती है कि जो बच्चा नए परिवेश में आया है उसको एक कंड्यूसिव एनवायरनमेंट दें और उस कंड्यूसिव एनवायरनमेंट में जो पीयर लॉस हुआ है उसको भरने में और नए पीयर्स बनाने में, पीयर सपोर्ट बनाने में होलिस्टिकली मदद करें। बच्चा एक बहुत ही बहुत ही इम्पोर्टेंट एक ह्यूमन रिसोर्स है हमारे लिए और एक होलिस्टिक डेवलपमेंट के लिए हम सब का एक कर्तव्य बनता है कि ना केवल उनको एक अच्छा शिक्षा का दें, कंड्यूसिव एनवायरनमेंट दें और उनकी हर तरीके से सोशल इमोशनली मदद करें ताकि वो एक बहुत अच्छे ट्वेंटी फोर्थ सेंचुरी के लिए स्किलफुल एक इंसान बन सकें। और स्किलफुल बनाने के लिए बहुत सारी जो एन ई पी में कहा है कि कंडक्टिव एनवायरनमेंट हो, कोलैबोरेटिव एनवायरनमेंट हो, जिसमें कि सोशलाइज्ड बच्चा हो, पीयर सपोर्टिव हो, क्रिटिकल थिंकिंग उसके अंदर आए, तो ये सब एक बच्चे को होलिस्टिकली डेवलप करने में as a student, as a school, as a as a social circle हम उसको डेवलप करने में मदद कर सके।
as a teacher इसकी मदद करें। डॉक्टर अनीता आपके पास आऊँगी, फटाफट से इस पूरे विषय को, या अगर कोई महत्वपूर्ण बिंदु रह गया हो तो जल्दी से कंक्लूडिंग रिमार्क दे दें, रैप अप करें।
अ, बस मैं थो यही कहना चाहूँगी कि एक स्टूडेंट की लाइफ में बहुत सारे लोगों का इन्वॉल्वमेंट होता है, तो इन लोगों का जो टीचर्स हैं, पेरेंट्स हैं, क्लासमेट्स हैं, स्कूल का एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम है, इत हमारा मेन फोकस ये नहीं है कि बच्चा सिर्फ एकेडमिकली ग्रो करे, हमारा मेन फोकस इन चीज़ों पे भी है। अब जैसे नई न्यू एजुकेशन पॉलिसी ने बोला है and it's written very well that we have to focus on holistic development of the child, and the holistic development of the child can only be possible when we are creating a conducive environment, when we are creating a supportive environment, and when we are holding a positive attitude towards the students. And it's not only the teacher's responsibility, it, but at the same time equally the parents are responsible for that. क्योंकि give putting too much of pressure on the child, okay now you are in 10th grade, आप बोर्ड क्लास में आ गए तो बेटा इस साल तो आपको बहुत पढ़ना पड़ेगा, वो बच्चे को पता है, हाँ वो बच्चे को पता है कि उसको पढ़ना है, बट बात ये है कि हम शायद इन शब्दों से उसको ज़्यादा और प्रेशराइज कर देते हैं।
एग्जैक्टली, इस तरीके के स्टेटमेंट, हाँ बिल्कुल। <laughs> हम्म, एक फियर बैठ जाता है और हमें फियर नहीं बिठाना है बल्कि उनको आगे बढ़ाना है जीवन में, और पूरी सकारात्मकता के साथ, पूरी पॉजिटिविटी के साथ।
हाँ, यस, यस, के साथ।
और यही उद्देश्य हमारा भी है, इसीलिए हम इस तरीके की चर्चा, इस तरीके का विषय आपके लिए लेकर आते हैं और हमारे खास मेहमान अपनी चर्चा के माध्यम से आप तक ये संदेश पहुंचाते हैं। योगिता मैम, अनीता मैम, आप दोनों का बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत ही ब्यूटीफुली एक्सप्लेन किया आपने इस विषय को और मुझे पूरी उम्मीद है कि हर वो अभिभावक, हर वो शिक्षक और हर वो बच्चा जो इस कार्यक्रम को देख रहा है उसको बहुत इंपॉर्टेंट टिप्स आप दोनों से मिले होंगे।
Thank you,
Thank you so much ma'am, thank you
thank you,
Thank you ma'am,
so much.
thank you.
thank you.
तो हर बार की तरह एक बार फिर से वही बात कि हमें हर तरीके से अपने बच्चे का सपोर्ट सिस्टम बनना है, चाहे वो शारीरिक तौर पे हो, चाहे वो मानसिक तौर पर हो, भावनात्मक तौर पर हो। जो अभिभावक हैं उनके लिए भी यही बात है और जो शिक्षक हैं उनके लिए भी, क्योंकि आगे रास्ता दिखाने वाले शिक्षक ही हैं। और आप सब स्टूडेंट, आप सब बच्चों, आप सबको भी एक दूसरे की कड़ी बनकर, चेन बनकर, समाज की कड़ी बनकर मजबूत करना है, क्योंकि अगर आप आज किसी प्रॉब्लम में हैं तो कल को आपका साथी हो सकता है और फिर वो प्रॉब्लम आप पर भी आ सकती है। तो हर दूसरे बच्चे को समझना है और पॉजिटिविटी के साथ जीवन में आगे बढ़ना है। तभी आपका ये जो ट्रांजिशन पीरियड है, चाहे वो उम्र का बदलाव हो, चाहे स्कूल का बदलाव हो, वो बिल्कुल स्मूथली निकलेगा। तो इसी के साथ खुश रहिए, प्रसन्न रहिए और अभी के लिए इस सेशन में इतना ही। नमस्कार।
सोच में सकारात्मकता लाएँ, जीवन को बेहतर बनाएँ।
MANODARPAN पर कॉल लगाएँ, मनोबल अपना और बढ़ाएँ। MANODARPAN पर कॉल लगाएँ, मनोबल अपना और बढ़ाएँ। चलो आज ही प्रण ले हम, मानसिक स्वास्थ्य सुधारे हम। चलो आज ही प्रण ले हम, मानसिक स्वास्थ्य सुधारे हम।
MANODARPAN के काउंसलर से परामर्श पाने के लिए डायल करें Toll Free नंबर आठ चार चार आठ चार चार शून्य छः तीन दो। नंबर एक बार फिर सुने, eight four four eight four four zero six three two.